फिल्म इंडस्ट्री में दिग्गज अभिनेत्री jaya bachchan क्यों नजर नहीं आई दिलीप साहब की अंतिम यात्रा में शामिल होने? बेटे अभिषेक भी पहुंचे और खुद महानायक अमिताभ बच्चन भी पहुंचे, लेकिन महिलाओं में बच्चन परिवार का कोई सदस्य नजर नहीं आया। ऐश्वर्या को लेकर पहले थे सवाल, अब jaya bachchan को लेकर भी है सवाल। jaya bachchan ने फिल्मी दुनिया में black and white film industry में ही काम करना शुरू किया था, जब दिलीप साहब भी एक बड़े सुपरस्टार बन चुके थे और तब jaya bachchan का दिलीप से बेहतर रिश्ता भी था। ऐसे में दिलीप साहब को अंतिम विदाई देने, उनके अंतिम दर्शन के लिए जब नहीं पहुंची जया, सवाल लोगों के जहन में था, क्या थी इसकी वजह? क्या कोरोना काल की वजह से वो नहीं पहुंच पाई या राजधानी दिल्ली में वो अपने काम की वजह से बिजी थी, राजनीतिक सफर की वजह से वो काफ़ी बिजी भी रही हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है, बॉलीवुड इंडस्ट्री के इस बड़े कलाकार के गुजर जाने के बाद जब बड़े-बड़े दिग्गज शरीक हुए इस मौके पर, तो पुराने दिन याद आए कि jaya bachchan का भी कम रिश्ता नहीं था दिलीप साहब के साथ गहरा। jaya bachchan के भी काफ़ी करीब थी दिलीप और सायरा की ये जोड़ी। वेल, दिलीप साहब अपने घर पर भी इनवाइट करते थे बच्चन परिवार को, अवार्ड फंक्शंस में भी एक दूसरे के साथ हंसते खिलखिलाते और यादगार लम्हे साझा करते हुए अक्सर नजर आते थे। ऐसे में दिलीप साहब के घर जब नहीं पहुंची sairabanu के लिए उनका दर्द बांटने jaya bachchan, तो सवाल ये सबके जहन में इसे लेकर खड़ा हो गया है, जिसका जवाब तो अब jaya bachchan ही दे सकती हैं, क्योंकि उनके घर पहुंचकर तो काफ़ी अच्छे रिश्ते रखती थी jaya bachchan. उनके घर पहुंचकर तो अक्सर ही उनके साथ गुफ्तगू किया करती थी जया, पूरे परिवार के साथ। ये नज़ारा आप देख सकते हैं उस वक्त का, जब jaya bachchan निधन से पहले, दिलीप साहब के निधन से पहले उनसे मिलकर खूब गुफ्तगू किया करती थी। NEXT9NEWS रूम से तृप्ति की रिपोर्ट।